हेलो दोस्तों, मैं Sumit Sir आपका फिर से एक बार StudyForPCS में आपका स्वागत करता हूं। सबसे पहले तो दोस्तों आपको रामनवमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। आशा करता हूं कि आप लोग सब अच्छे होंगे। और आज मैं फिर से एक नए वीडियो के साथ आपके पास आया हूं। इससे पहले मैं तीन वीडियो आपका ले चुका हूं, तीन क्लासेज कंप्यूटर की जो क्लासेज है वो मैं ले चुका हूं। तीन वीडियो मेरी आ चुकी हैं। आपको मैं लगातार बताते जा रहा हूं कि आप जुड़े रहिए इस चैनल से, StudyForPCS से। आपको यहाँ पे फ्री कंटेंट अवेलेबल है, आप देखिए, वीडियो को फॉलो कीजिए। आपका कंप्यूटर में 20 में से कम से कम 18 टू 17 टू 18 क्वेश्चन आपका कहीं नहीं जाएगा। तो आप इस चैनल से जुड़े रहिए, जितने भी कोई हैं कनेक्ट हो जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए और इससे जुड़े रहिए। इसके अलावा मैंने आपको फिर से बता बता चुका हूँ कई बार, फिर से मैं बता रहा हूँ कि इसमें और भी बहुत सारे कंटेंट जो हैं जीएस के, jssc से रिलेटेड, जीएस के, और जो भी आपका लैंग्वेज पेपर है उससे भी अवेलेबल कंटेंट यहाँ पे अवेलेबल है। उसके अलावा अगर आप कमीशन का तैयारी कर रहे हैं, जेपीएससी का तैयारी कर रहे हैं, तो उससे रिलेटेड भी कंटेंट यहाँ पे अवेलेबल है। तो जितने भी कोई हैं, जितने भी कोई हैं आके कनेक्ट हो जाइए, कनेक्ट हो जाइए। खासकर कंप्यूटर क्लासेज के लिए आपको कुछ भी करने का जरूरत नहीं है, बस वीडियो देखते रहिए, आपका काम चलते रहेगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक जो है हम लोग का components of computer, components of computer, और उसमें देखते हैं हम लोग क्या क्या है और क्या क्या पढ़ने हैं। तो स्टार्ट किया जाए दोस्तों। ये कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर आपको दिख रहा दिख रहा होगा। तो बेसिकली कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर को हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे कि तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया जा रहा है। दोस्तों एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, बहुत सारे स्टूडेंट का डिमांड है कि आप हिंदी में पढ़ाइए सर, हिंदी में लिखवाइए। दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा और बोलूंगा कि कंप्यूटर को आप इंग्लिश में ही पढ़ने का कोशिश करें, तो हिंदी में जाओगे पढ़ने तो बहुत कुछ आपको समझ में ही नहीं आएगा। और जितना भी कुछ हो रहा है मैं हिंदी में ही बता रहा हूँ, हिंदी में ही बता रहा हूँ, लेकिन जो कुछ वर्ड है जैसे कंप्यूटर हो गया, सीपीयू हो गया, इनपुट हो गया, आउटपुट हो गया, ये सब का अगर आप हिंदी जानने जाएंगे तो आप ही को प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इससे अच्छा ये है कि आप इसको समझे इंग्लिश में ही, और बाकी मैं हिंदी में बोल ही रहा हूँ। कहीं भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो आप कमेंट कीजिए, मैं फिर से इम्प्रूव करूँगा और फिर से उसको हिंदी में बोलने का कोशिश करूँगा। बाकी नोट्स जो आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा वो हिंदी इंग्लिश मिक्स में करवा दिया जाएगा, जिससे आपको आसानी होगा। तो जितने भी कोई हैं जल्दी से कनेक्ट हो जाइए और आइए देखते हैं। कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर में आप देख रहे होंगे दोस्तों कि इनपुट, सीपीयू, आउटपुट, यानी तीन पार्ट में इसको डिवाइड कर दिया गया है। तीन पार्ट में ये डिवाइडेड है। सबसे पहले इनपुट यूनिट, फिर सीपीयू, फिर आउटपुट यूनिट। ये तीनों यूनिट जो है, तीनों यूनिट जो है ये मिला दोगे आप, मिला दोगे तो समझो कि एक कंप्यूटर जो है, कंप्यूटर जो है वो एक काम करने लगेगा अपने तरीके से। कंप्यूटर जो है वो फंक्शन करने लगेगा। तीनों यूनिट जब एक साथ मिलता है, कोऑर्डिनेट होता है, एक दूसरे को कोऑर्डिनेट करता है, तब जाके आपका कंप्यूटर जो है वो फंक्शन करता है। तो, तो इसमें जो तीनों यूनिट को हम देखेंगे बारी बारी से, input unit, central processing unit और आउटपुट क्या है। तो आप बस इतना जानिए कि कंपोनेंट्स कंप्यूटर में जो है इनपुट यूनिट, सीपीयू और आउटपुट यूनिट, ये तीनों जो है यहाँ पे है कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर में। और एक एक करके हम देखते हैं आगे। सबसे पहले हम इनपुट यूनिट देखते हैं कि इनपुट यूनिट का क्या काम होता है और है क्या इनपुट यूनिट। तो नाम से ही पता चल रहा है दोस्तों, नाम से ही पता चल रहा है कि इनपुट यूनिट यानी कि कुछ इनपुट करना। तो कंप्यूटर में जो भी डेटा इंटर होगा, कंप्यूटर में जो भी डेटा इंटर होगा वो इनपुट यूनिट के हेल्प से इंटर होगा। कंप्यूटर के अंदर जो भी डेटा इंटर होगा वो इनपुट यूनिट के हेल्प से इंटर होगा। इनपुट यूनिट जो है उसको कंप्यूटर के अंदर भेजेगा। इनपुट यूनिट जो है उसको कंप्यूटर के अंदर भेजेगा। तो इनपुट यूनिट का क्या काम हुआ दोस्तों, इनपुट यूनिट का क्या काम हुआ दोस्तों कि to enter a data into a computer, to enter a data into a, to enter data into computer, यानी डेटा को क्या करता है वो कंप्यूटर के अंदर भेजता है। अब डेटा को देखो कि कंप्यूटर के अंदर भेजेगा कैसे कैसे, कौन कौन, जैसे टेक्स्ट को भेजना है तो कीबोर्ड से टाइप करोगे आप, वो डेटा अंदर भी जाएगा। पिक्चर को भेजना है, पिक्चर को, इमेज को भेजना है तो इमेज जो होगा जो भी डिवाइस के हेल्प से जाएगा वो इनपुट यूनिट होगा, इनपुट डिवाइस होगा। तो टेक्स्ट हो गया, इमेज हो गया, ऑडियो हो गया, वीडियो हो गया, एनिमेशन हो गया, ग्राफिक्स हो गया, ये सब जितना भी कुछ है, जितना भी कुछ है जो भी कंप्यूटर के अंदर जाएगा, जो भी कंप्यूटर के अंदर जाएगा वो इनपुट यूनिट के हेल्प से जाएगा, इनपुट यूनिट के हेल्प से जाएगा। अब देखो इसका काम क्या हो सकता है, इसका जो फंक्शन क्या होगा। सबसे पहला फंक्शन जो होगा, सबसे पहला फंक्शन जो इसका होगा, ये देखो दोस्तों, to enter data into a computer input unit का काम है। अब इसका थोड़ा सा फंक्शन हम देखते हैं, इसको हम इरेज कर रहे हैं। फंक्शन, सबसे पहला फंक्शन दोस्तों है to accept data, data into, to accept data from user, from user. यानी आप जो डेटा को इंटर करेंगे, डेटा को इंटर करेंगे कंप्यूटर के अंदर, उसको ये एक्सेप्ट करेगा, उसको ये एक्सेप्ट करेगा। और एक्सेप्ट करके क्या करेगा ये, ये एक्सेप्ट करने के बाद क्या करेगा कि उस डेटा को कन्वर्ट करेगा, to convert data, data into computer readable form, computer readable form. मतलब कि कंप्यूटर जिस लैंग्वेज में समझेगा उसमें वो कन्वर्ट करेगा, उसमें वो क्या करेगा, कन्वर्ट करेगा और सेंड टू द सीपीयू। और थर्ड में क्या करेगा, सेंड टू द सीपीयू। यानी कि इसका तीन काम मेन है कि ये यूजर से डेटा को एक्सेप्ट करेगा और एक्सेप्ट करने के बाद ये क्या करेगा कि उसको कन्वर्ट कर देगा कंप्यूटर जिस लैंग्वेज में समझता है, यानी कि मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करेगा और इसको सीपीयू के पास भेज देगा, यानी कि प्रोसेस होने के लिए सीपीयू के पास क्या करेगा, उसको भेज देगा। यही आपका इनपुट यूनिट का मेन काम है, इनपुट यूनिट का मेन काम है। इनपुट यूनिट का मेन काम आपका यही है कि डेटा को जो है इनपुट यूनिट के हेल्प से आप इंटर करते हैं और ये क्या करेगा, उसको एक्सेप्ट करेगा, कंप्यूटर रीडेबल फॉर्म में चेंज करेगा और चेंज करने के बाद वापस ये भेज देगा सीपीयू को। वापस क्या करेगा, भेज देगा, मतलब सीपीयू को ये भेज देगा जहाँ पे इसका प्रोसेसिंग होगा। यानी कि ये एक्सेप्ट करेगा, चेंज करेगा कंप्यूटर रीडेबल फॉर्म में और सीपीयू को सेंड करेगा। यही आपका काम है दोस्तों कंप्यू इनपुट यूनिट का, यही काम है दोस्तों इनपुट यूनिट का। अब हम क्या करते हैं, अब हम नेक्स्ट में चलते हैं और इसका एग्जाम्पल देखते हैं कि इसका एग्जाम्पल कौन-कौन सा डिवाइस हो सकता है। इनपुट यूनिट का इनपुट डिवाइस कौन-कौन सा एग्जाम्पल हो सकता है जिसके हेल्प से हम क्या करेंगे कि डेटा को कंप्यूटर के अंदर भेजेंगे। दोस्तों आपको दिख रहा होगा, सबसे पहले आपको दिख रहा है keyboard, numeric keypad, pointing device, remote control, joystick, touch screen, scanner, graphic tablet, microphone, digital camera, webcam, light pen. सब में एक चीज़ कॉमन है दोस्तों, सब में एक चीज़ कॉमन है। कहीं ना कहीं अगर आप डिवाइस को जान रहे होंगे तो सबके हेल्प से किसी ना किसी फॉर्म में डेटा जो है कंप्यूटर के अंदर जा रहा है, डेटा जो है कंप्यूटर के अंदर जा रहा है। सबसे पहले कीबोर्ड ले लेते हैं। तो कीबोर्ड अगर आप लेते हो तो कीबोर्ड में कुछ भी टाइप करते हो आपको दिखता है, कीबोर्ड में कुछ भी टाइप करते हो आपको कंप्यूटर पे दिखने लगता है, यानी कि डेटा आपका जो है कंप्यूटर के अंदर चला गया, यानी कि इसके हेल्प से कंप्यूटर के अंदर जा रहा है, तो वो हो गया आपका इनपुट डिवाइस। तो जितना भी है डिवाइस आपको दिख रहा है सबके हेल्प से डेटा जो है कंप्यूटर के अंदर जा रहा है, तो सबका सब आपका क्या है, इनपुट डिवाइस है। जैसे आपका हो गया न्यूमेरिक पैड, इसमें भी कुछ टाइप करोगे तो आपका डेटा अंदर जाएगा। माउस, माउस से भी अगर आप कुछ करते हो, पॉइंटिंग डिवाइस जनरली बोलते हैं, माउस से भी आप करोगे कुछ तो आप देखोगे कि डेटा जो है, आप एक डेटा को दूसरे डेटा को सिलेक्शन का काम हो रहा है, उसके अंदर चले गए, डेटा का सिलेक्शन का काम हो रहा है और एक डिवाइस से एक फोल्डर के दूसरे फोल्डर के अंदर चले गए, डेटा को सेलेक्ट कर रहे हैं। तो जो भी पॉइंटिंग डिवाइस है, जो भी पॉइंटिंग डिवाइस है, जो माउस है, वो सब के सब आपका इनपुट है, इनपुट डिवाइस है। रिमोट कंट्रोल, कुछ भी हम प्रेस करते हैं वहाँ पे चेंजेस नजर आते हैं, यानी कि सिग्नल जो है वो अंदर जा रहा है, सिग्नल जो है वो अंदर जा रहा है, सिग्नल जो क्या है अंदर जा रहा है, तभी जाके आपका वो काम कर रहा है। उसी तरीके से जॉयस्टिक गेम में यूज होता है जनरली, आप लेफ्ट मूव करो राइट मूव करो, इसके अकॉर्डिंग आपका अगर एरोप्लेन उड़ा रहे हो तो वो मूव करते रहता है, यानी सिग्नल अंदर जा रहा है तभी जाके आपका डेटा जो है सिग्नल के फॉर्म में अंदर जा रहा है, तभी जाके आपका वो काम कर रहा है। तो किसी ना किसी फॉर्म में डेटा जो है वो अंदर जा रहा है। टच स्क्रीन, एटीएम यूज करते होंगे आप, एटीएम में देखते होंगे आप प्रेस कर रहे हैं और काम कर रहा है, यानी कि आपका सिग्नल, आपका डेटा जो है अंदर जा रहा है, कंप्यूटर के अंदर जा रहा है, तभी वो काम कर रहा है। स्कैनर, स्कैनर दोस्तों, स्कैनर का क्या काम होता है कि आपका जो भी आपका जो भी हार्ड कॉपी, हार्ड कॉपी यानी पेपर समझ लो आप, पेपर को अगर आप कंप्यूटर के अंदर भेजना चाह रहे हो तो वो स्कैनर के हेल्प से भेजेंगे, यानी कि हार्ड कॉपी को अगर सॉफ्ट कॉपी में चेंज करना है तो वो स्कैनर होगा। तो स्कैनर से क्या होता है कि हार्ड कॉपी जो है वो कंप्यूटर के अंदर चल जाता है एज अ सॉफ्ट कॉपी, तो वही स्कैनर है। ग्राफिक्स टैबलेट में जो भी वही सेम चीज़ है, कुछ भी लिखते हो आपका अंदर दिखता है, अंदर चला जाता है डेटा। तो बिल्कुल उसी तरीके से आपका माइक्रोफोन, अगर आपको वॉइस को अंदर भेजना है, अगर आपको वॉइस को अंदर भेजना है तो वो आप माइक्रोफोन का यूज करते हैं, कंप्यूटर के अंदर वॉइस चला गया। बिल्कुल उसी तरीके से डिजिटल कैमरा, फोटो अगर क्लिक कर रहे हो और कंप्यूटर के अंदर भेजना है तो डिजिटल कैमरा में हम क्लिक करते हैं, वो कंप्यूटर के अंदर चला गया, तो इसके हेल्प से जाता है, तो ये डिजिटल कैमरा हो गया। उसी तरीके से web cam, web cam, web cam का यूज यूज बहुत हो रहा है। जब भी आप वीडियो कॉल करते हो तो वेब कैम उसमें देखता होगा तो आपका पिक्चर जो है वो दिखता है, आपका पिक्चर जो है वो आपको दिखता है, तो यानी पिक्चर आपका क्या हो रहा है, इनपुट हो रहा है, तो ये आपका वेब कैम। उसी तरीके से लाइट पेन, बिल्कुल उसी तरीके से कुछ लिख रहे हो कंप्यूटर के अंदर दिख रहा है, तो बिल्कुल वही क्या है आपका लाइट पेन है। तो बिल्कुल ये सब क्या है दोस्तों, ये सब क्या है, सबका सब इनपुट डिवाइस है, सबका सब क्या है, इनपुट डिवाइस है। तो आप होप कि इनपुट यूनिट आपको समझ में आ गया होगा, एग्जाम्पल भी समझ में आ गया, कोई खास चीज़ है नहीं, बिल्कुल आसान है। बस इतना ध्यान में रखिए कि जो यूनिट डेटा को कंप्यूटर के अंदर भेजने में हेल्प कर रहा है इनपुट यूनिट है, और जो डिवाइस के हेल्प से कंप्यूटर के अंदर जा रहा है डेटा वो इनपुट डिवाइस है। चाहे वो कोई भी डिवाइस ले लो जिसके अंदर, जिसके हेल्प से आप कंप्यूटर के अंदर डेटा को भेज दोगे वो आपका क्या होगा, इनपुट डिवाइस होगा। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है सीपीयू। सबसे पहले तो इसका फुल फॉर्म जान लो, जो कि आप जानते भी होंगे, central processing unit, central processing unit.
Central processing unit. ये सीपीयू जो है दोस्तों, इसको ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर बोला जाता है। जैसे आपका जो दिमाग है, उसको आपका जो दिमाग है या हम लोग का जो भी ह्यूमन बीइंग का दिमाग है, वो मेन कंपोनेंट मेन होता है ह्यूमन बीइंग में, जो भी ब्रेन है। तो ब्रेन अगर काम करना बंद कर देता है तो आदमी क्या होता है, कोमा में चले जाता है, यानी कि आदमी एक तरीके से जिंदा लाश की तरह है बिना ब्रेन के। उसी तरीके से अगर कंप्यूटर में सीपीयू काम करना बंद तो कंप्यूटर बेकार, सीपीयू काम करना बंद तो कंप्यूटर बेकार। तो इसी के चलते सीपीयू को ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर बोलते हैं, ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर बोलते हैं। अब देखो दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि आप जैसे कीबोर्ड से कुछ टाइप किया और आपको मॉनिटर पे दिख गया, तो इसका मतलब ये मत समझना कि कीबोर्ड डायरेक्ट मॉनिटर से कनेक्टेड है, कीबोर्ड डायरेक्ट मॉनिटर से कनेक्टेड है, कीबोर्ड डायरेक्ट मॉनिटर से कनेक्टेड नहीं है। कीबोर्ड से डेटा जा रहा है सीपीयू के पास, प्रोसेसिंग हो रहा है, तब जा रहा है आपका मॉनिटर पे। बीच में सीपीयू है, प्रोसेसिंग हो रहा है, बीच में इंस्ट्रक्शन जो भी है डेटा है उसका प्रोसेसिंग हो रहा है, तब जाके वो डेटा जो है आपका जा रहा है आउटपुट यूनिट में, मॉनिटर के पास। इसका मतलब कि प्रोसेसिंग जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट, अगर प्रोसेस नहीं होगा डेटा तो आपका कंप्यूटर काम ही नहीं करेगा, आपका कंप्यूटर काम ही नहीं करेगा। तो CPU is the most important component of the computer, most important component of the computer, that is called brain of the computer. यानी इसलिए इसको ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर बोलते हैं कि इसके बिना काम चलेगा ही नहीं। सीपीयू अगर नहीं है तो आपका कंप्यूटर काम नहीं करेगा, सीपीयू नहीं है तो आपका कंप्यूटर काम नहीं करेगा। इसका फुल फॉर्म होता है central processing unit, brain of the computer बोला जाता है। कभी कभी एग्जाम में आ जाता है कि ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर किसको बोलते हैं, तो आपको बोलना है सीपीयू को। अब इसका फंक्शन क्या क्या है थोड़ा हम देख लेते हैं। देखो सबसे पहले CPU stands for central processing unit, CPU stands for central processing unit पता है आपको, अभी बताए हैं हम। ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर ये भी पता है। इसको हम लोग जनरली इसको हम लोग प्रोसेसर भी बोल देते हैं। सीपीयू को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोसेसर भी जनरली बोल देते हैं, क्योंकि यहाँ पर काम ही होता है प्रोसेसर का, प्रोसेसिंग का काम ही होता है, इंस्ट्रक्शन को प्रोसेस किया जाता है, इसलिए इसको हम प्रोसेसिंग भी बोल देते हैं, प्रोसेसर भी बोल देते हैं। अब देखो दोस्तों, computer can not work without processor, यानी इसके बिना काम कर ही नहीं सकता है। अगर आपका डेटा प्रोसेस नहीं होगा तो कंप्यूटर काम नहीं करेगा, तो इसके बिना काम जो है कंप्यूटर कर ही नहीं सकता। तो CPU most important part of the computer. All computer must have a CPU. CPU performs all operation on a data according to the given instruction. Most of the work consists of calculation and data transfer.
जो भी आपका इंस्ट्रक्शन है, जो भी आपका डेटा है, उस सब पे प्रोसेसिंग होता है अकॉर्डिंग टू जो भी इंस्ट्रक्शन दिया हुआ रहता है उसके अकॉर्डिंग उस पर प्रोसेस होना ही होना है, बिना उसके काम चलेगा ही नहीं। इसलिए सीपीयू जो है most important part of the computer है, जो कि प्रोसेस करता है इंस्ट्रक्शन को। जो भी आप इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं, जो भी आप डेटा दे रहे हैं, उसको क्या करता है, उसको प्रोसेस करता है। उसको क्या करता है, प्रोसेस करता है सीपीयू। अब सीपीयू में भी दोस्तों तीन पार्ट में ये डिवाइड रहता है, आपको मैं बता रहा हूँ। देखो आप, देखो सीपीयू जो है आपको तीन पार्ट में डिवाइड है, memory unit, control unit, arithmetic unit and logical unit. Arithmetic unit and logical unit. इसमें ऑलरेडी हम मेमोरी यूनिट आपको बता चुके हैं, जो भी नहीं देखे हैं उस वीडियो को जाके फॉलो कीजिए, आपको पता चल जाएगा। कंट्रोल यूनिट और अर्थमेटिक यूनिट हम बताते हैं आपको इसका क्या काम है। पूछता है जनरली कि कंट्रोल यूनिट और अर्थमेटिक यूनिट का क्या काम है, अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट का क्या काम है, यानी कि सी यू और A L U, C U L L U. तो सबसे पहले हम सी यू को देखते हैं, कंट्रोल यूनिट को। सी यू, अगर सी यू लिखा हुआ कहीं है तो आप समझ लीजिए कि ये कंट्रोल यूनिट, ये आपका कंट्रोल यूनिट है। अब देखो इसका काम क्या है, इसका काम क्या है आप समझने का कोशिश करो। अब जैसे आप इंस्ट्रक्शन दे रहे हो कंप्यूटर को, इंस्ट्रक्शन दे रहे हो कि हम कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन दे रहे हो कि ये काम करना है, जैसे आप A B C D type कर रहे हो, फिर गाना चला रहे हो, फिर कॉपी पेस्ट लगा रहे हो, फिर कॉपी पेस्ट करना है, कोई फाइल को कॉपी करना है तो उसमें लगा रहे हो आप। तो इस तरीके से आप बहुत सारा इंस्ट्रक्शन आप कंप्यूटर को दे रहे हो। तो डेटा का जो फ्लो है जो प्रोसेसर के पास जा रहा है, डेटा का जो फ्लो है जो प्रोसेसर के पास जा रहा है, उसको कंट्रोल कौन करेगा? Control unit. उसको कंट्रोल कौन करेगा? Control unit. कौन सा डेटा कब कैसे प्रोसेस होगा, कब कैसे एग्जीक्यूट हो करेगा, तो उसको कंट्रोल करता है कंट्रोल यूनिट। यानी it controls the flow of data, it controls the flow of data. जैसे आप जल्दी जल्दी A B C D E F type कर दिए, A B C D F जल्दी जल्दी टाइप कर रहे हैं, तो कौन सा डेटा कैसे प्रोसेस होगा अकॉर्डिंग टू गिवन इंस्ट्रक्शन, वो कंट्रोल करेगा कंट्रोल यूनिट। वो फ्लो जो है कंट्रोल करेगा कंट्रोल यूनिट। अब देखो जैसे हमको अपना नाम टाइप करना है, S U M I T Sumit, S U M I T Sumit, तो पहले हम एस करेंगे, फिर यू करेंगे, फिर एम करेंगे, फिर आई करेंगे, टी करेंगे। ऐसा तो नहीं होगा जैसे एस यू टाइप किए तो ऐसा तो नहीं होगा कि एस टाइप किए यू टाइप किए, पहले यू दिख रहा है फिर एस दिखेगा, नहीं होता है। जैसे जो टाइप कर रहे हैं उसी ऑर्डर में हमको दिख रहा है। तो इसको कंट्रोल कौन कर रहा है अकॉर्डिंग टू गिवन इंस्ट्रक्शन, कौन एग्जीक्यूट करवा रहा है? Control unit. कौन एग्जीक्यूट करवा रहा है? Control unit. तो कंट्रोल यूनिट का यही काम होता है दोस्तों दोस्तों कि डेटा के फ्लो को कैसे कंट्रोल करना है, किस तरीके से एग्जीक्यूट करवाना है इंस्ट्रक्शन को, किस तरीके से प्रोसेस करवाना है, यही काम होता है आपका कंट्रोल यूनिट का। अब हम देखते हैं Arithmetic unit, ALU. ALU इसमें दो यूनिट में डिवाइड है दोस्तों, एक आपका अर्थमेटिक यूनिट और एक होता है logic unit, logical unit, logical unit या लॉजिक यूनिट बोल लो आप, अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट। तो अर्थमेटिक यूनिट का दोस्तों क्या काम है, इसी समझ लो इसका काम है कैलकुलेशन का। जैसे आपका एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, जितने भी तरीके का ये काम होगा, जितने भी तरीके का कैलकुलेशन होगा, ये सब का सब प्रोसेस जो होगा ये अर्थमेटिक यूनिट के हेल्प से होगा। ये सब का सब प्रोसेस जो होगा ये अर्थमेटिक यूनिट के हेल्प से होगा। कभी कभी पूछा जाता है कि कैलकुलेशन जो है अर्थमेटिक ये सीपीयू के कौन से यूनिट में परफॉर्म होता है, तो आपको बोलना है कि अर्थमेटिक यूनिट में परफॉर्म होता है। तो अर्थमेटिक यूनिट का क्या काम है कि जो भी आपका अर्थमेटिक ऑपरेशन है, जो भी कैलकुलेशन है like addition, subtraction, division, multiplication, वो सब के सब परफॉर्म कहाँ होगा, अर्थमेटिक यूनिट पे। और लॉजिकल यूनिट का क्या काम है, लॉजिकल यूनिट का काम क्या है, कोई भी डेटा को कंपेयर करना है, कोई भी डेटा को कंपेयर करना है, जैसे less than, greater than, equal to, ये सब का सब जो काम होगा वो लॉजिकल यूनिट में। या आपको एंड ऑपरेशन, और ऑपरेशन, नॉट ऑपरेशन, जितना भी तरीके का ये लॉजिकल ऑपरेशन होता है, ये सब का सब परफॉर्म होता है लॉजिकल यूनिट पे। एंड और नॉट शायद आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, जब आप गेट पढ़ेंगे, आगे जाके पढ़ाएंगे हम थोड़ा बहुत गेट, तब आपको समझ में आएगा कि इसका क्या काम है। तो ये बस आप इतना समझ लो कि जो भी कंपेयर करने का काम है दो नंबर में, दो या दो से ज़्यादा नंबर को अगर हम कंपेयर करते हैं कि कौन बड़ा है, कौन छोटा है, कौन इक्वल टू है, तो वो सारा का सारा जो ऑपरेशन परफॉर्म होगा वो लॉजिकल यूनिट के हेल्प से होगा। तो बस आपको ये समझना कि ALU divided into two unit, arithmetic unit, logical unit. और अर्थमेटिक यूनिट का काम है calculation, calculation like subtraction, addition, division, multiplication. And logical unit का काम है comparing two number, less than, greater than, equal to, ये सब जितना भी तरीके का फंक्शन परफॉर्म होता है कि कौन सा नंबर बड़ा है, छोटा, इक्वल टू है, वो सब का सब लॉजिकल यूनिट में होता है। उसके अलावा एंड और नॉट और भी बहुत सारा ऑपरेशन है, नॉट जॉर, ये सब जितना भी ऑपरेशन है वो सब का सब इसी में होता है। लेकिन गेट आपको अभी समझ में नहीं आएगा, अगर आप पढ़े हैं तो समझ में आ रहा होगा, नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, हम आगे पढ़ेंगे गेट, आगे पढ़ेंगे थोड़ा सा बुलियन अलजेब्रा गेट, तो उसमें हम आपको बताएंगे तो समझ में आएगा। बिल्कुल आप अभी यही समझ के चलिए कि जितना भी आपका कंपेयर का काम होता है, दो नंबर या दो से ज़्यादा नंबर में कौन बड़ा है कौन छोटा है, वो सारा का सारा काम होता है आपका लॉजिकल यूनिट में। कहाँ होता है? लॉजिकल यूनिट में। ये आपको ध्यान में रखना है।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो सीपीयू में आपको हम यही बता रहे थे कि सीपीयू को फर्दर डिवाइड किया गया है एएलयू यानी arithmetic unit, arithmetic unit, logical unit, control unit, control unit जिसका काम है डेटा के फ्लो को कंट्रोल करना, और उसके बाद मेमोरी यूनिट यानी कि डेटा को स्टोर करना। मेमोरी यूनिट हम ऑलरेडी बता चुके हैं, जो नहीं देखे हैं वीडियो लिंक में डाल दिया जाएगा, आप जाके डेटा को जाके वीडियो को फॉलो कीजिए, उसको देखिए, आपको समझ में आएगा कि मेमोरी यूनिट का काम है डेटा को स्टोर करना। एक बात आप दिमाग में डाल लो दोस्तों, अगर कोई भी काम परफॉर्म हो रहा है कंप्यूटर में तो उसको कहीं ना कहीं स्टोर होना चाहे वो टेम्प्रोरी हो या परमानेंट हो। तो टेम्प्रोरी हो या परमानेंट हो तो उसके लिए स्टोरेज चाहिए, उसके लिए मेमोरी चाहिए ही चाहिए। तो सीपीयू में सीपीयू में सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में memory unit, arithmetic and logical unit और कंट्रोल यूनिट तीनों मिल के ये जो हो प्रोसेसिंग का काम, इंस्ट्रक्शन को प्रोसेस करता है, प्रोसेसिंग का काम होता है। ये आपको ध्यान में रखना है। आगे बढ़ते हैं। एक और इसमें टर्म है दोस्तों, मैं आपको बता रहा हूँ, समझने का कोशिश कीजिएगा, जिसको हम लोग बस बोलते हैं, सुने भी होंगे आप। बस, बस का क्या काम होता है, नॉर्मल बस का क्या काम होता है, आप भले वो समझ लो कि नॉर्मल में बस का है क्या काम। बस का एक काम है कि पैसेंजर को एक जगह से उठाना दूसरे जगह लेके चले जाना, पैसेंजर को एक जगह से उठाना दूसरे जगह लेके छोड़ देना। तो बस में कंप्यूटर का भी वही काम है। कंप्यूटर के अंदर जितना भी सिग्नल है उसको बस जो है वो ट्रांसफ़र करता है, यानी एक जगह से दूसरे जगह ले जाता है, डेटा को ले जाता है, सिग्नल को ले जाता है, एड्रेस को ले जाता है। इस तरीके से जितना भी है, जितना भी है बस जो है कंप्यूटर में वो क्या करता है कि एक जगह से दूसरे जगह डेटा को ट्रांसफ़र करता है। एक जगह से दूसरे जगह डेटा को क्या काम है बस का कि एक जगह से दूसरे जगह डेटा को क्या करता है, ट्रांसफ़र करता है। यही आपका बस का काम है। तो बहुत जगह आ जाता है कि बस क्या है, to transfer data from one place to other place in system, that is called bus. Simple में भी बस का काम वही होता है कि एक जगह से लेके पैसेंजर को उठाना दूसरे जगह ट्रांसफर कर देना। कंप्यूटर में वही जो है काम बस का है। जितना भी आपको वायर जो कनेक्टेड आप देखोगे ना सीपीयू में, जितना भी वायर कनेक्टेड रहता है, वायर कनेक्टेड रहता है तो वो क्या करता है, सिग्नल को ट्रांसफर करता है एक जगह से दूसरे जगह। वही काम है बस, बस वही है, उस वही काम है बस का, वही है आपका बस, वही काम है कि सिग्नल को एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफर करते रहता है, यानी डेटा को एक जगह से दूसरे जगह क्या करता है, ट्रांसफर ये करता है आपका जो बस है। सिंपल आप लिख सकते हो to transfer data from, to transfer data from one place to other, one place to other. ये आपका बस का काम है दोस्तों, ये आपका बस का काम है, to transfer data from one place to other place. Next चलते हैं दोस्तों, और आओ नेक्स्ट चलते हैं और हम आउटपुट यूनिट के बारे में जानते हैं, जो लास्ट कंपोनेंट है आपका कंप्यूटर का। जैसे इनपुट यूनिट का काम क्या था, डेटा को कंप्यूटर के अंदर भेजना। इनपुट यूनिट का काम क्या था, डेटा को कंप्यूटर के अंदर भेजना। इस तरह आउटपुट यूनिट का क्या काम है कि डेटा को कंप्यूटर से बाहर भेजना। सिंपल सा आप ये समझ लो, डेटा को कंप्यूटर से बाहर भेजना किसी ना किसी फॉर्म में, आउटपुट यूनिट का यही काम है। तो सबसे पहले क्या काम है आउटपुट यूनिट का कि to display data, to display data, to display data. अब देखो दोस्तों, जैसे कि इनपुट यूनिट से डेटा गया, उस कंप्यूटर रीडेबल फॉर्म में चेंज हुआ, फिर उस पर प्रोसेस हुआ, तो वही डेटा डिस्प्ले नहीं होता है। फिर से आउटपुट यूनिट क्या करता है कि उसको चेंज करता है ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में, यानी जिस फॉर्म में डेटा को हम अंदर भेजे हैं उसी फॉर्म में वो वापस चेंज होता है और वापस हमको दिखता है उसी फॉर्म में। अगर कंप्यूटर अपना ही फॉर्म में भेज दे तो आपको समझ ही नहीं आएगा कि क्या डेटा है, वो मशीन लैंग्वेज आपको बाइनरी लैंग्वेज समझ ही नहीं आएगा कि डेटा क्या है। तो आउटपुट यूनिट का एक और काम है डिस्प्ले करने से पहले कि to change data into human readable form, to change data into human readable form. तो इसका एक और काम है आउटपुट यूनिट का, to change data, to change data into human readable form, human readable form. ये आपको याद रखना है दोस्तों। आउटपुट यूनिट का क्या काम है कि डेटा को डिस्प्ले करना, और डिस्प्ले करने से पहले जो भी आपका डेटा है उसको ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में चेंज करना, ये आपका आउटपुट यूनिट का काम है। अब हम देखेंगे कि इसका एग्जाम्पल क्या क्या हो सकता है। आप खुद दिमाग लगाओ कि किस किस डिवाइस के हेल्प से डेटा जो बाहर आ रहा है। सबसे पहला तो आपको दिमाग में आएगा मॉनिटर। कुछ भी अगर आपको दिखता है तो वो मॉनिटर में दिखता है, वो मॉनिटर में डिस्प्ले हो रहा है, तो वो आपका क्या है, आउटपुट यूनिट है। क्योंकि डेटा जो है सीपीयू से बाहर आ रहा है मॉनिटर पे, डेटा जो है सीपीयू से बाहर आ रहा है मॉनिटर पे। इसका मतलब आप ये मत समझ लेना बाहर आने का मतलब कि मॉनिटर, मॉनिटर को तोड़ के बाहर आ जाएगा डेटा, ऐसा नहीं है। मॉनिटर पे आ गया यानी समझो कि वो कंप्यूटर के बाहर ही है, यानी सीपीयू से बाहर आ गया डेटा, समझ लो कि वो कंप्यूटर के बाहर आ गया। जब बाहर आने का मतलब ये नहीं है कि मॉनिटर को तोड़ के बाहर आ जाएगा, बाहर आने का मतलब ये है कि सीपीयू के बाहर आ गया यानी कंप्यूटर के बाहर आ गया। तो डेटा जो बाहर आ रहा है वो आपका मॉनिटर है।
मॉनिटर पे आ रहा है तो मॉनिटर आपका आउटपुट डिवाइस हो गया। उसी तरीके से सबसे बढ़िया एग्जांपल स्पीकर, आपका वॉइस बाहर आ रहा है, डिवाइस से वॉइस बाहर आ रहा है, यानी कि वो हो गया आपका आउटपुट डिवाइस। प्रिंटर, जैसे स्कैनर के हेल्प से अंदर भेजते थे, हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में चेंज होकर कंप्यूटर के अंदर जाता था, उसी तरीके से उसी तरीके से आपका जो भी आपका प्रिंटर है, जो भी आपका प्रिंटर है उसके हेल्प से जो सॉफ्ट कॉपी है वो बाहर आ रहा है, वो कंप्यूटर के बाहर आ रहा है, तो वो हो गया आपका आउटपुट डिवाइस, वो हो गया आपका क्या, आउटपुट डिवाइस। उसी तरीके से प्रोजेक्टर है, आपका स्क्रीन जो है वो बाहर आ रहा है, तो वही हो गया आपका आउटपुट डिवाइस। कुछ एग्जाम्पल है दोस्तों, देख लेते हैं। आपको दिख रहा होगा दोस्तों, दिख रहा होगा। सबसे पहले printer, monitor, headphone, sound card, screen projector, GPS location, speaker, video card, plotter. सब में सब देखो, अगर आपको समझ रहे होंगे आप तो सब में सब एक ही कॉमन है कि डेटा जो है वो बाहर आ रहा है, डेटा जो है बाहर आ रहा है। प्रिंटर आपको पता ही है, मॉनिटर पता ही है, हेडफोन पता ही है, साउंड कार्ड से क्या होता है, सेम चीज़ होता है, लगाते हैं साउंड कार्ड कहीं भी रहता है, साउंड जो है वो आपका क्या रहता है, बाहर आता है, साउंड जो बाहर आता है। उसी तरीके से स्पीकर पता ही है आपको, वीडियो कार्ड से वीडियो जो है वो बाहर आता है, वीडियो कार्ड रहेगा तभी वीडियो आपको दिखेगा, ये जो वीडियो कार्ड है। तो आपका जो भी है वीडियो कार्ड, प्लॉटर, देख लो दोस्तों ये प्लॉटर है जो ये निकल रहा है, ठीक है, समझ लो कि प्रिंटर के जैसा ही समझ लो आप अभी के लिए, ठीक है। और बिल्कुल उसी तरीके से ये जो डिफरेंट टाइप का पिक जो है, डिफरेंट हर एक कंडीशन का जो पिक्चर है, हर एक कंडीशन का जो प्रिंट आउट लेता है, वही आप समझ लो कि प्लॉटर है, समझ लो कि अभी की प्रिंटर के जैसा ही है, जो ये डिफरेंट डिफरेंट पिक्चर हर एक तरह के आपका जो पिक्चर है, डिफरेंट डिजाइन का पिक्चर, वो जो है प्लॉटर के हेल्प से क्या होता है कि वो बाहर आता है। यानी मिला जुला के बस आप ये समझ लो कि इससे डेटा जो है कंप्यूटर के बाहर आ रहा है, तो ये भी आपका आउटपुट डिवाइस। उसी तरीके से प्रोजेक्टर जो है, स्क्रीन प्रोजेक्टर जो है, उससे आपका जो है वो बाहर आ रहा है। जीपीएस लोकेशन में भी वही चीज़ है, जीपीएस लोकेशन में भी वही है, कोई भी लोकेशन जो है, कोई भी जो लोकेशन है, जो भी आपको दिखता है, जो भी दिखता है वो सिस्टम के बाहर है, तो वो आपका क्या है, आउटपुट यूनिट, आउटपुट डिवाइस है। जो भी है वो क्या है, आउटपुट डिवाइस है। तो जितना भी तरीके का डिवाइस है, सबके हेल्प से क्या हो रहा है कि डेटा कहीं ना कहीं कंप्यूटर के बाहर आ रहा है, तो वो आपका क्या हो गया, आउटपुट डिवाइस। तो दोस्तों आउटपुट यूनिट में क्या हुआ कि जो कंप्यूटर के डेटा को डिस्प्ले करे, जो डेटा को डिस्प्ले करे और कंप्यूटर का जो डेटा को ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में चेंज करे, ये आपका आउटपुट यूनिट का काम है। और आउटपुट डिवाइस को क्या होगा, जिस डिवाइस के हेल्प से डेटा कंप्यूटर के बाहर आ रहा है वो सब का सब आपका क्या होगा, आउटपुट डिवाइस। और ये आपका example printer, monitor, headphone, sound card, screen projector, speaker, video card, plotter.
वीडियो कार्ड प्लॉटर। तो ये है आपका आउटपुट डिवाइस। आशा करता हूँ दोस्तों कि आपको समझ में आ गया होगा, कोई भी हार्ड टॉपिक था नहीं। इनपुट आउटपुट और सीपीयू में क्वेश्चन जो आपका पूछा जाता है, जनरली क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि printer, which type of device is printer, किस तरह का डिवाइस है, स्कैनर किस तरह का डिवाइस है, तो आपसे पूछा जाएगा इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस, तो आप आसानी से इसको बना सकते हो, आपको समझ में आएगा। तो एएलयू का क्या काम है, सीयू का क्या काम है, ये सब सब का सब आपका पूछा जा सकता है। लॉजिक गेट का क्या काम है, तो ये सब जो भी है आपका इनपुट आउटपुट यूनिट से कुछ क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन रहेंगे तो आपका आसानी से बन जाएगा। जैसे ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर किसको बोलते हैं, सीपीयू को, तो इस तरीके का ही क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, बन जाएगा। ज़्यादा हार्ड टॉपिक था ही नहीं, आशा करता हूँ कि आप सभी को समझ में आ गया होगा। इसमें कुछ ज़्यादा कुछ खास था नहीं उसे समझने लायक, फिर भी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट में ज़रूर लिखिए, मैं फिर से उसको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा, आपको पक्का समझ में आ जाएगा। दोस्तों एक बार मैं फिर से आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि Das sir the learning app पे जाएं और यहाँ पे फ्री टेस्ट आप दें। यहाँ पे फ्री टेस्ट अवेलेबल है, अपने आप को जज करें, अपने आप को एसेस करें कि आप कितना पढ़ाई किए हैं, कितना आपका इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। और यहाँ पे जाके इस ज़रूर इस Das sir learning app को इंस्टॉल करें और फ्री टेस्ट आप दें। यहाँ पे कंप्यूटर का भी टेस्ट अवेलेबल है, वहाँ पे जाके दें और देने के बाद आप देखें कि आपको फ़ायदा हो रहा है कि नहीं, फ़ायदा हो रहा है कि नहीं। तो फ्री टेस्ट देने के लिए आप ये Das sir the learning app को इंस्टॉल ज़रूर करें, ज़रूर से ज़रूर इस Das sir the learning app को इंस्टॉल आप करें। इसके बाद मैं फिर से आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि जितना भी कोई है, जितने भी स्टूडेंट हैं, सब के सब कनेक्ट हो जाएं, सब के सब कनेक्ट हो जाएं study for PCS YouTube channel से, जहाँ पे फ्री कंटेंट अवेलेबल है। मेरा लगातार वीडियो वहाँ पे आ रहा है, आप कंप्यूटर के वीडियो के लिए वहाँ पे ज़रूर कनेक्ट हो जाएं। ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लें, जो jssc का तैयारी कर रहे हैं वो ज़रूर से ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फ्री कंटेंट का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाएं। और कंप्यूटर के लिए लगातार जुड़े रहिए, कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस वीडियो को देखते जाइए। आपका 20 में से 17 टू 18 क्वेश्चन कहीं नहीं जाएगा। तो मेरी बात को मानिए दोस्तों, आप ज़रूर से ज़रूर ज़रूर से जाके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को देखिए। हम लोग मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच। आप ज़रूर से कमेंट करके बताएं कि और क्या इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, क्या आपको दिक्कतें आ रही हैं, तो फिर उस पर काम किया जाएगा और आपके लिए फिर से नया कंटेंट लाया जाएगा। थैंक यू दोस्तों, have a good time, thank you.